हेलो दोस्तों, नमस्कार। educationgarh चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज है 20 जुलाई 2020। 20 जुलाई 2020 से chhattisgarh daily current affairs संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से discuss karenge और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप video को पूरा ध्यान से देखिए। आज का PDF आप हमारे telegram channel से जुड़कर डाउनलोड कर सकते हैं। telegram channel में बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम संबंधित बुक्स का PDF भी अपलोड कर चुका हूं, आप उसे आप हमारे telegram channel से जुड़कर डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों लाइक गया भाड़ में, सब्सक्राइब गया तेल लेने, आप डायरेक्टली video देखिए। chhattisgarh daily current affairs session का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के किस जिले में शहीद वीर नारायण सिंह संग्रहालय बनाया जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में शहीद वीर नारायण सिंह संग्रहालय बनाया जाएगा। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। नया रायपुर में बनेगा शहीद वीर नारायण सिंह संग्रहालय। नया रायपुर स्थित आदिम जाति अनुसंधान संस्थान एवं परीक्षण संस्थान एवं ट्राइबल म्यूजियम के सामने लगभग 10 एकड़ क्षेत्र में शहीद वीर नारायण सिंह संग्रहालय का निर्माण किया जाएगा। भगत ने ट्राइबल म्यूजियम के भवन के निरीक्षण किया और अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए। शहीद वीर नारायण सिंह संग्रहालय का निर्माण नवा रायपुर के पुरखैती मुक्तांगन के समीप आदिम जाति अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान और ट्राइबल म्यूजियम के सामने खाली जमीन पर किया। अब दोस्तों इस क्वेश्चन में शहीद वीर नारायण सिंह संग्रहालय छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में स्थापित किया जाएगा। तो आप रायपुर को छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, यह है रायपुर। रायपुर शहर को कलचुरी राजवंश के राजा रामचंद्र देव द्वारा 1409 ईस्वी में दोस्तों 1409 ईस्वी में रामचंद्र देव द्वारा रायपुर शहर की को बसाया गया था और इसका नामकरण अपने पुत्र ब्रह्मदेव राय के नाम पर इसका नामकरण किया गया था। रायपुर जिले का गठन 2 नवंबर 1861 को रायपुर जिले का गठन किया गया था। रायपुर जिला का जिला मुख्यालय रायपुर है। साथ ही दोस्तों रायपुर एक संभाग भी है जो छत्तीसगढ़ के सबसे प्राचीन संभाग भी है। यहाँ पे कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट जानते हैं जैसे रायपुर शहर के बारे में। यहाँ पर रायपुर के क्षेत्र में लाल पीली मिट्टी पाया जाता है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो रायपुर है यह प्रदेश का सबसे प्राचीन नगर निगम है और यह प्रदेश का पहला नगर निगम भी है। इसका जो गठन नगर निगम के रूप में रायपुर का गठन 1967 में किया गया था। साथ ही दोस्तों रायपुर जो खारून नदी के किनारे बसा है, छत्तीसगढ़ की वर्तमान राजधानी अटल नगर नया रायपुर रायपुर जिले में है। साथ ही दोस्तों जब अठारह सौ बासठ में छत्तीसगढ़ को संभाग बनाया गया तब इसका मुख्यालय रायपुर को बनाया गया था।
रायपुर में लाभांडी रिसर्च फार्म रायपुर है, यह प्रदेश का सबसे प्राचीन धान अनुसंधान केंद्र है। लाभांडी रिसर्च फार्म की स्थापना 1903 में किया गया था। साथ ही यहाँ पर देखिए जैसे रायपुर, रायपुर यहाँ प्रदेश का कृषि सबसे प्राचीन कृषि अनुसंधान केंद्र है। यहाँ पर जैसे औद्योगिक क्षेत्र जैसे उरला है, उरला प्रदेश का सबसे प्राचीन औद्योगिक क्षेत्र है। यहाँ पर ड्राई पोर्ट भी स्थित है। साथ ही दोस्तों प्रदेश में सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्र कौन है? तो प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक क्षेत्र यहाँ पर जैसे सिलतरा है। यहाँ पर दोस्तों साइकिल कॉम्प्लेक्स और एग्रो एक्सपोर्ट जोन आदि भी रायपुर के सिलतरा में है। साथ ही दोस्तों जो उरला है यह प्रदेश में सर्वाधिक निवेश वाला औद्योगिक विकास केंद्र है। परंतु दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा औद्योगिक विकास केंद्र कौन है? तो यहाँ पर सिलतरा है। आप इस फैक्ट को याद रखिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो रायपुर जिले के भनपुरी है, यहाँ पर अपेरल पार्क का बनाया गया है। साथ ही दोस्तों जो रायपुर जिले के रावभाटा है, यहाँ पर मे, मेटल पार्क का। साथ ही दोस्तों जो रायपुर के तिल्दा है, यहाँ पर राइस मिल कॉम्प्लेक्स है। दोस्तों राइस मिल कॉम्प्लेक्स और पाली पार्क का रायपुर के तिल्दा में बसाया गया था। यहाँ से दोस्तों जो दो क्वेश्चन बनते हैं जैसे राइस मिल से, तो छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक राइस मिल कौन कौन से जिले में है? तो दोस्तों छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक राइस मिल रायपुर जिले में है। परंतु एक और क्वेश्चन पूछा जाता है राइस मिल से संबंधित, छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक राइस मिलों का सर्वाधिक संकेंद्रण किस जिले में है? तो छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक राइस मिलों का संकेंद्रण धमतरी जिले में है। आप इतने फैक्टों को आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जैसे प्रमुख और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं, जैसे अटल नगर, नवा रायपुर, कुठेर और राखी गांव में जेम्स एंड ज्वेलरी पार्क स्थापित किया गया है दोस्तों। साथ ही यहाँ पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन सेज भी यहाँ पर स्थापित किया गया है। साथ ही रायपुर में दोस्तों यहाँ पर जैसे आईटी पार्क का ट्रिपल आईटी आदि स्थित है। रायपुर जिले के जो जंगल सफारी है दोस्तों उसको मड़वा नामक ग्राम में स्थापित किया गया था। साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं, जैसे रायपुर में प्रमुख स्थित जो संस्थानें हैं उनके बारे में जानिए। रायपुर में एनआईटी और रायपुर में स्थित है और पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्वास्थ्य एवं आयुष एवं चिकित्सा विश्वविद्यालय रायपुर में है। साथ ही यहाँ पर ऑल इंडिया मेडिकल संस्थान एम्स भी रायपुर में है। साथ ही यहाँ पर भारतीय प्रबंधन संस्थान आईआईएम रायपुर में स्थित है। रायपुर में निजी क्षेत्र के विश्वविद्यालय मैट्स विश्वविद्यालय जो गुल्लूर आरंग में है। आरंग को दोस्तों छत्तीसगढ़ में मंदिरों का शहर कहा जाता है और यहाँ पर पुरखैती मुक्तांगन है। इन्हीं के समीप में अभी शहीद वीर नारायण सिंह संग्रहालय का स्थापना किया जाएगा। साथ ही दोस्तों यह जो पुरखैती मुक्तांगन है रायपुर के उपवाड़ा ग्राम में स्थित है, जहां राज्य सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ की प्राचीन संस्कृति को सहेजे एवं दर्शाने का प्रयास किया जा रहा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमारे कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पर जैसे कौशल्या माता का भारत में एकमात्र मंदिर रायपुर जिले के चंदखुरी में स्थित है। दोस्तों जो चंदखुरी है यहाँ पर कौशल्या माता का मंदिर है, जो भारत में एकमात्र कौशल्या माता का मंदिर है। साथ ही दोस्तों जो रायपुर जिले के खारून नदी के तट पर दोस्तों हटकेश्वर मंदिर है। यहाँ से भी दोस्तों कई बार क्वेश्चन आ चुका है, आप तो आप इस फैक्ट को भी आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों chhattisgarh daily current affairs session का हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ का पहला मगरमच्छ ब्रीडिंग सेंटर किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिला में प्रदेश का पहला मगरमच्छ ब्रीडिंग सेंटर स्थापित किया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जो छत्तीसगढ़ का पहला जो ब्रीडिंग सेंटर है मगरमच्छ ब्रीडिंग सेंटर, ये दंतेवाड़ा जिला में स्थापित किया जाएगा। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। सात धार में मगरमच्छ ब्रीडिंग सेंटर विकसित करने वन विभाग ने भेजा प्रस्ताव। मगरमच्छों के संरक्षण को लेकर अब तक सुस्त रहे वन विभाग ने गंभीरता दिखाई। सात धार में मगरमच्छ ब्रीडिंग सेंटर बोधघाट मगरमच्छ पार्क और के रूप में स्थापित करने का पहला प्रस्ताव उस स्तर पर भेजा गया है। दंतेवाड़ा के सात धार में छत्तीसगढ़ का पहला मगरमच्छ ब्रीडिंग सेंटर होगा। यह मगरमच्छों का संरक्षण होगा ही और पर्यटन को भी काफ़ी बढ़ावा मिलेगा। इस संबंध में भास्कर ने, ने भी 16 जुलाई के अंक इंद्रावती में बढ़ रहे मगरमच्छ और यहाँ पर दोस्तों जो इंद्रावती में बढ़ रहे मगरमच्छ और छिंदवार अभ्यारण्य में प्लानिंग पर पहल नहीं शीर्ष के खबर पर प्रकाशित किया था दोस्तों। साथ ही यहाँ पर अब दोस्तों यह जो क्वेश्चन है जो दंतेवाड़ा जिला के सात धार में स्थापित किया जाएगा दोस्तों, इसके लिए प्रस्ताव उच्च स्तर को भेजा गया है। तो आप दंतेवाड़ा जिला को देखिए, यह है दंतेवाड़ा जिला। दंतेवाड़ा जिला का गठन उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था। दंतेवाड़ा जिला को बस्तर जिले का विभाजन कर दंतेवाड़ा जिला का निर्माण किया गया था। दंतेवाड़ा जिला को छत्तीसगढ़ में दक्षिण बस्तर के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही दोस्तों जो दंतेवाड़ा जिला है ये डंकनी न, डंकनी संखनी नदी के संगम में बसा है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो बैलाडीला की पहाड़ी ये दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो नदियाँ है जैसे डंकनी संखनी नदी दंतेवाड़ा जिला में है। साथ ही यहाँ पर इंद्रावती नदी भी दंतेवाड़ा जिला में बहती है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो जलप्रपात है वो सप्तधारा जलप्रपात दोस्तों दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। साथ ही यहाँ पर जैसे मिट्टी है जैसे लाल रेतीली मिट्टी जिसका स्थानीय नाम टिकरा मिट्टी है दंतेवाड़ा जिला में पाई जाती है। साथ ही आप इसके कुछ क्षेत्रों में लाल दोमट मिट्टी भी पाई जाती है। लाल दोमट मिट्टी का स्थानीय नाम क्या है? तो लाल दोमट मिट्टी का <clears throat> साथ ही यहाँ पर आगे फैक्ट देखिए दोस्तों, इस फैक्ट को आप याद रखिए, लाल दोमट मिट्टी भी दंतेवाड़ा जिला में पाई जाती है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो लौह अयस्क का, का उत्खनन सर्वप्रथम बैलाडीला में दोस्तों हुआ था और ये कब हुआ था तो उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। इसमें दोस्तों जो N M D C national mineral development corporation द्वारा यह कार्य खनन किया गया था और जो खनिज अयस्क है इसे विशाखापत्तनम बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों जो लौह अयस्क का जो किस्म है वो हेमेटाइट किस्म का प्राप्त किया जाता है। लौह अयस्क जो दोस्तों जो सर्वाधिक शुद्ध किस्म है जिसे मैग्ने मैग्नेटाइट को लौह अयस्क का सर्वाधिक शुद्ध किस्म बताया जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जैसे टिन अयस्क का भंडारण दंतेवाड़ा जिले के बचेली में है। साथ ही दोस्तों दंतेवाड़ा जिले के जो बचेली है यहाँ पर यूरेनियम का भंडारण है। यूरेनियम को दोस्तों पिच ब्लेड अयस्क से प्राप्त किया जाता है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो दंतेश्वरी मंदिर यह दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण काकतीय राजवंश के राजा अन्नमदेव द्वारा की कराया गया था। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो दंतेवाड़ा जिला है यहाँ पर एक नागवंशी शासकों की राजधानी बारसूर है। यहाँ पर दोस्तों जो मंदिर है बारसूर में प्रसिद्ध मामा भाचा मंदिर और बतीसा भतीसा मंदिर और चंद्रादित्येश्वर मंदिर आदि है। साथ ही दोस्तों दंतेवाड़ा जिले में बोधघाट परियोजना भी प्रस्तावित है। दोस्तों यह जो बोधघाट परियोजना है ये इंद्रावती नदी पर है। साथ ही दोस्तों छत्तीसगढ़ का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग N H one six three A यह प्रदेश का सबसे छोटा राजमार्ग है जो दोस्तों गीदम से दोस्तों जो गीदम से दंतेवाड़ा के मध्य में है। इसकी जो लंबाई है दोस्तों केवल 12 किलोमीटर है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो सूरतगढ़ जलप्रपात दंतेवाड़ा जिले में स्थित है। दंतेवाड़ा जिले में स्थित बैलाडीला की पहाड़ी दोस्तों जिसकी सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो इसकी सर्वोच्च चोटी नंदीराज है जिसकी ऊंचाई 1210 मीटर है। यहाँ पर दोस्तों देखिए यह है जो कटे कल्याण, यहाँ पर जो देखिए बैलाडीला की पहाड़ी है इसकी जो सर्वोच्च चोटी है दोस्तों वो नंदीराज है। इसकी जो ऊंचाई है वो 1210 मीटर है। ये नं, इस दोस्तों जो बैलाडीला की पहाड़ी यहाँ से संकनी नदी का भी उद्गम होता है। साथ ही यहाँ पर देखिए दोस्तों ये जो है ये गीदम और दंतेवाड़ा यह प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है दोस्तों जो इस जिसका नंबर है वन सिक्स थ्री ए है। यह प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय मार्ग राजमार्ग है। इसकी जो लंबाई है वो केवल 12 किलोमीटर है। आप इतने फैक्टों को आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों chhattisgarh daily current affairs session का हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा जलप्रपात छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? साथ ही दोस्तों जो हाल ही में चर्चा में रहा घोड़ाधार, यह दोस्तों जो घोड़ाधार है यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है। हाल ही में चर्चा में रहा घोड़ाधार जलप्रपात छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन थर्ड, छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले में स्थित घोड़ाधार जलप्रपात है। साथ ही दोस्तों क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं।
घोड़ाधार जलप्रपात में 200 फीट से गिरता पानी। छत्तीसगढ़ के महासमुंद से 135 किलोमीटर दूर सराईपाली में इस बार मानसून मेहरबान है और इससे यहाँ शिशुपाल पर्वत की श्रृंखलाओं से बहने वाला घोड़ाधार जलप्रपात पूरे शबाब में है। यह कारण है कि 200 फीट की ऊंचाई से गिरता और शिशुपाल पर्वत के ऊपर लगभग 10 किलोमीटर सपाट मैदान भी है। साथ ही यहाँ पर पर्वत के बीच एक महत्वपूर्ण मंदिर है। यहाँ सबसे ऊंची चोटी जो दोस्तों छेमा कुटी की है कहा जाता है। इसके जो दोस्तों जो यह इस क्षेत्र का जो सर्वोच्च चोटी है उसको क्या कहा जाता है तो छेमा कुटी कहा जाता है। और यह पहले कभी राजाओं का निवास करते थे। दोस्तों यहाँ जो स्थान था वो पहले कभी राजाओं का निवास स्थान था, जिसके खंडहर और मंदिर अवशेष आज भी मिलते हैं। अब दोस्तों जैसे इस क्वेश्चन में शिशुपाल शिशुपाल पर्वत के बारे में दोस्तों जिक्र हुआ है, तो कई बार कंपटीशन एग्जाम में शिशुपाल पर्वत के बारे में भी पूछा गया है। तो सबसे पहले क्वेश्चन यह बनता है कि शिशुपाल पर्वत छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है। यह दोस्तों पहला क्वेश्चन है। तो ये छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले में स्थित है दोस्तों, आप इसके बारे में जानिए। साथ ही दोस्तों एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, शिशुपाल पर्वत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है। तो दोस्तों शिशुपाल पर्वत की सर्वोच्च चोटी दोस्तों यहाँ पर धारी डोंगरी। दोस्तों जो धारी डोंगरी शिशुपाल पर्वत की सर्वोच्च चोटी धारी डोंगरी है दोस्तों, आप इस फैक्ट को आप याद रखिए। तो इसकी जो सर्वोच्च चोटी धारी डोंगरी है तो इसकी ऊंचाई कितनी है, तो दोस्तों इसकी जो ऊंचाई है ये आठ सौ निन्यानवे मीटर है दोस्तों। आठ सौ निन्यानवे मीटर शिशुपाल पर्वत की सर्वोच्च चोटी धारी डोंगरी की ऊंचाई है दोस्तों। आप इतने फैक्टों को आप याद रखिए। अब दोस्तों यह क्वेश्चन छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले से संबंधित है, तो आप छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, यह है महासमुंद जिला। महासमुंद जिला का गठन उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था। महासमुंद जिला का जिला मुख्यालय महासमुंद है। इसका जो दोस्तों जो रायपुर जिले के विभाजन कर महासमुंद जिला का गठन किया गया था। यहाँ पर दोस्तों जो नगर पालिका है जैसे महासमुंद, बागबाहरा, सराईपाली आदि है। साथ ही दोस्तों महासमुंद जिले में प्रमुख पर्वत जैसे गौरागढ़ की पहाड़ी, रदन की पहाड़ी, यहाँ पर दोस्तों मुख्य नदी जैसे महानदी, सूखा नदी, कोडार नदी, जोक नदी आदि है। साथ ही यहाँ पर प्रमुख मिट्टी जैसे लाल पीली मिट्टी है। यहाँ पर औद्योगिक क्षेत्र दोस्तों यहाँ पर जैसे बिरकोनी औद्योगिक क्षेत्र महासमुंद जिले में स्थित है। साथ ही दोस्तों महासमुंद जिला के संबंध में किंवदंतियों द्वारा यह कहा जाता है कि जब गुप्तवंशी शासक समुद्रगुप्त ने इस क्षेत्र में कई महीनों तक निवास किया था, जिसके कारण इस क्षेत्र का नाम महासमुंद पड़ा। साथ ही दोस्तों इसके मुख्य जनजाति जैसे भतरा, सौता औद्योगिक क्षेत्र यहाँ पर बिरकोनी है, जिसको हम पढ़ ही चुके हैं। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो घोड़ारी है, यहाँ से फारसी पत्थर भी उत्खनन किया जाता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं, जैसे यहाँ पर सिर सिरपुर के प्राचीन मंदिर है दोस्तों, जैसे यहाँ पर सिरपुर में जैसे लक्ष्मण मंदिर है, यहाँ पर लक्ष्मण मंदिर इसकी जो निर्माण है दोस्तों ये रानी वसाटा पांडुवंशी शासक की दोस्तों जो पत्नी है हर्षगुप्त की पत्नी रानी वसाटा द्वारा किया गया था। ये वास्तव में दोस्तों इसके जो गर्भ में विष्णु जी की प्रतिमा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो सिरपुर का प्राचीन नाम इसे चिंद्रागधपुर भी कहा जाता है। साथ ही यहाँ पर जो अर्जुन के पुत्र बभ्रुवाहन की राजधानी ही चित्रांगदपुर था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो महाशिवगुप्त बाला अर्जुन के काल में दोस्तों ये जो लक्ष्मण मंदिर का निर्माण हुआ था और यह भारत में लाल ईंटों से निर्मित भारत का प्रथम मंदिर है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर सिरपुर में दोस्तों जो स्वास्तिक विहार, आनंद कुटी विहार भी सिरपुर में स्थापित है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो छः सौ उनचालीस ईस्वी में दोस्तों जो चीनी यात्री ह्वेन सांग है ये रायपुर आए थे। साथ ही दोस्तों जो रायपुर के सिरपुर के समीप यहाँ पर जैसे खल्लारी है, साथ ही यहाँ पर खल्लारी का प्राचीन नाम है जैसे खल्ला वाटिका। यह जो कलचुरी रायपुर में कलचुरी के जो लाहौरी शाखा है उसके शासकों की राजधानी प्रथम राजधानी है दोस्तों। साथ ही यहाँ पर महाभारत कालीन स्थल जैसे लाक्षगृह है, यहाँ पर बागबाहरा जहाँ से चंडी माता मंदिर, यहाँ पर भालू फल खाने के लिए आया करते थे। साथ ही यहाँ पर दोस्तों और इम्पोर्टेंट फैक्ट जानते हैं, जैसे यहाँ पर यहाँ पर जो मुख्य नदी सूखा नदी है दोस्तों, यहाँ पर जो कोडार नदी परियोजना जिसके नाम बदल कर वीर नारायण सिंह परियोजना के नाम से जाना जाता है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो लात नदी और जोक नदी आदि भी महासमुंद जिला में बहती है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो वर्तमान में तो दोस्तों जो तुरतुरिया आश्रम है ये बलौदा बाजार में स्थित है। पूर्व में इसे महासमुंद जिला से संबंधित है। दोस्तों यहाँ जो है लव कुश की जन्म स्थली है। यहाँ पर देवधारा जलप्रपात है। दोस्तों देवधारा जलप्रपात छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले में है। इस फैक्ट को आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों छत्तीसगढ़ का द्वितीय यहाँ पर किसान मॉल, छत्तीसगढ़ का द्वितीय किसान मॉल की स्थापना महासमुंद जिले में की जा रही है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर विवेक वर्धन आश्रम है जिसकी स्थापना यति अतन लाल द्वारा किया गया था। आप इतने फैक्ट को रिवीजन कीजिए। साथ ही यहाँ पर chhattisgarh daily current affair session का हमारा चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने गोधन न्याय योजना का प्रतीक चिन्ह का विमोचन किया? इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन सेकेंड, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने गोधन न्याय योजना का प्रतीक चिन्ह का विमोचन किया।
क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। मुख्यमंत्री ने गोधन न्याय योजना के प्रतीक चिन्ह अर्थात लोगों का विमोचन किया। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल और कृषि एवं जल संसाधन मंत्री रविंद्र चौबे ने आज यहाँ मंत्री मुख्यमंत्री निवास कार्यालय में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित कलेक्टर्स कॉन्फ्रेंस के दौरान छत्तीसगढ़ सरकार की महत्वाकांक्षी गोधन न्याय योजना का प्रतीक चिन्ह लोगों का विमोचन किया। राज्य सरकार द्वारा हरेली पर्व पर यह गोधन न्याय योजना की शुरुआत की जाए जा रही है। इस अवसर पर मुख्य सचिव आर पी मंडल, दोस्तों छत्तीसगढ़ का जो मुख्य सचिव है कौन है, ये आर पी मंडल है। आप इस फैक्ट को आप याद रखिए। यहाँ पर मुख्य मंत्री के अपर मुख्य सचिव सुब्रत साहू और कृषि उत्पादन आयुक्त डॉक्टर एम गीता और मुख्यमंत्री के ग्रामीण विकास सलाहकार प्रदीप शर्मा सहित मुख्यमंत्री के संसदीय सलाहकार राजेश तिवारी भी उपस्थित थे। अब दोस्तों जो यह जो गोधन न्याय योजना से संबंधित है तो छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा दोस्तों जो गोधन न्याय योजना है आज 20 जुलाई को ही इस जो इस योजना का प्रारंभ किया जा रहा है। दोस्तों 20 जुलाई को हरेली त्यौहार है और इसी दिन इसी दिन दोस्तों यह योजना है इसको जो शुरुआत की जा रही है। दोस्तों मैं पूर्व में दोस्तों इसको मैं 21 जुलाई बता रहा था दोस्तों, लेकिन इसकी जो शुरुआत है ये आज से 20 जुलाई को हुआ है। दोस्तों मुझे कई कंटेंट ऐसे मिले थे दोस्तों जिसमें 21 जुलाई 2020 को इस योजना का शुरुआत होने का बात कही गई थी दोस्तों, इसलिए मैं पहले इसके 21 जुलाई बोला रहा था, लेकिन अब वर्तमान में ये 20 जुलाई को यह योजना प्रारंभ हुआ है। इसको आप अपडेट कर लीजिए। साथ ही दोस्तों इसका जो मैं स्क्रीन में दिखा दूंगा, यहाँ पर दोस्तों जो स्क्रीन है यहाँ पर दिखेगा कि यह कब इस योजना के शुरुआत के लिए दोस्तों जो 21 वाला जो अपडेट था उसको, लेकिन इसको 20 से होगा दोस्तों। 20 से 20 जुलाई को यह योजना मतलब अर्थात आज से ही हरेली त्यौहार को यह योजना प्रारंभ किया गया है। आप इतने फैक्ट को आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों chhattisgarh daily current affairs session का हमारा पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा गोविंद झुंझा जलप्रपात छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सेकेंड, छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में स्थित गोविंद झुंझा जलप्रपात है। साथ ही यहाँ पर क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। गोविंद झुंझा जलप्रपात हुआ दुधिया। छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले में इस साल अच्छी बारिश हो रही है। पिछले साल जहां इस समय तक 288 मिलीमीटर बारिश हुई थी, वहीं इस साल पाँच सौ उनसठ दशमलव पाँच मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। सबसे ज़्यादा कोरबा तहसील में छः सौ छः सौ छियासी दशमलव दो मिलीमीटर पानी गिरा। इससे गोविंद झुंझा जलप्रपात देवपहरी जलप्रपात अपने पूरे शबाब पर है। इस अवसर पर इसका आकार भी बढ़ गया है और बारिश में अक्सर नदी के नालों मिट्टी से बहने और पानी मटमैला आता है, लेकिन जो गोविंद झुंझा जलप्रपात से पानी का रंग दुधिया है और यह अब खूबसूरत नज़र आता है। इसे देखने से बड़ी संख्या में दोस्तों यहाँ का जो सैलानी आते हैं। इसलिए दोस्तों यह जो है गोविंद झुंझा जलप्रपात इसे पिकनिक स्पॉट के रूप में भी दोस्तों वहाँ के लोग इसे जाना जाता है, इसलिए यह क्वेश्चन हमारे लिए महत्वपूर्ण बन गया। अब दोस्तों यह जो क्वेश्चन है वो छत्तीसगढ़ के कोरबा जिले से संबंधित है, तो आप छत्तीसगढ़ के मैप में देखिए, ये है कोरबा जिला। कोरबा जिले का गठन उन्नीस सौ अंठानवे में किया गया था। कोरबा जिले का जिला मुख्यालय कोरबा है। साथ ही दोस्तों बिलासपुर जिले के विभाजन कर कोरबा जिले का गठन किया गया था। यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्टर देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर गौरेला पेंड्रा मोरवाही की दोस्तों यहाँ पर पहाड़ी है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो छुरी मतरिंगा की पहाड़ी का कुछ हिस्सा भी यहाँ पर फैला हुआ है। यहाँ पर इम्पोर्टेंट फैक्ट को ही देख लेते हैं दोस्तों, जैसे यहाँ पर जैसे हसदो में दोस्तों मुख्य रूप से यहाँ से जो हसदो, लीलागर और बोराई, केंदई आदि नदी कोरबा जिले में बहती है। यहाँ पर दोस्तों एक जो जलप्रपात है ये केंदई जलप्रपात है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो गोविंद झुंझा जलप्रपात भी यही है। आप इन दोनों जलप्रपात के बारे में जानिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो देखिए जैसे कोरबा हसदो नदी के किनारे बसा है और हसदो नदी का उद्गम कोरिया जिले के कैमूर पहाड़ी से हसदो नदी का उद्गम हुआ है। साथ ही दोस्तों जो कोरबा जिले को छत्तीसगढ़ में ऊर्जा के राजधानी कहा जाता है और यह सबसे अधिक विद्युत उत्पादन करने वाला जिला है। आप इतने फैक्टों को आप याद रखिए। साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्टर के बारे में जानते हैं, जैसे यहाँ पर कोरबा जिले में गोंडवाना क्रम की चट्टानें पाई जाती है। गोंडवाना क्रम की चट्टानें से कोयले का उत्खनन किया जाता है। यहाँ पर दोस्तों प्रमुख जो कोयला भंडारण क्षेत्र जैसे कुसमुंडा, गेवरा, दीपका आदि है। दोस्तों जो कोरबा ये खदान है दोस्तों, यह प्रदेश में सबसे बड़ी मशीनीकृत कोयले का खदान है। यहाँ पर दोस्तों जो मुकुंद घाट ये भी कोयले का भंडारा क्षेत्र है। यहाँ प्रदेश का सबसे बड़ी यांत्रिकृत कोयला खदान है। साथ ही दोस्तों कोरबा जिले में जो बक्साइट भंडारा क्षेत्र जैसे यहाँ पर पुटका पहाड़, पवन खेड़ा, केरता पहाड़ आदि है। साथ ही यहाँ पर प्रमुख जनजाति जैसे कोरबा, कोरवा जनजाति और कंवर जनजाति है। यहाँ पर एनटीपीसी उद्योग है दोस्तों, जिसकी जो स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। वैसे दोस्तों जो एनटीपीसी कोरबा है इसकी जो स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ अठहत्तर में इसके लिए कार्य प्रारंभ किया गया था, लेकिन ये उन्नीस सौ तिरासी में बनकर प्रारंभ हुआ। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो बालको है इसकी जो स्थापना दोस्तों 1965 में बालको का स्थापना किया गया था। दोस्तों इसकी जो उत्पादन कार्य 1975 में प्रारंभ हुआ और इसको 2001 में सही स्टारलाइट अर्थात वेदांता ग्रुप द्वारा इसके दोस्तों जो 51% जो शेयर है इसको खरीदा गया और यह अब संयुक्त उपक्रम की कंपनी बन गया। साथ ही दोस्तों यहाँ पर और इम्पोर्टेंट फैक्टर जान लेते हैं, जैसे छत्तीसगढ़ का यहाँ पर प्रमुख ऐतिहासिक और पर्यटन स्थल के बारे में जानते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए तुमान, तुमान दोस्तों यह छत्तीसगढ़ में कलचुरियों की प्रथम राजधानी है। यहाँ पर दोस्तों जो पाली है यहाँ पर एक शिव मंदिर है जिसकी निर्माण बाणवंशी शासकों द्वारा किया गया था। इसके जो जीर्णोद्धार कलचुरी राजवंश के राजा जाज्वल्यदेव प्रथम द्वारा किया गया था। यहाँ पर छुरी कोसगई है जो कलचुरी शासक महेंद्र साय की राजधानी है। साथ ही दोस्तों ये यहाँ पर चैतुरगढ़ है। चैतुरगढ़ को छत्तीसगढ़ का कश्मीर कहा जाता है। यहाँ पर दोस्तों जो कलचुरी शासक कलिंगराज के द्वारा महिषासुर मर्दनी माता महामाया मंदिर का निर्माण किया गया था। यहाँ पर दोस्तों जो कोरबा जिले में लाफागढ़ है, लाफागढ़ को छत्तीसगढ़ का चित्तौड़ कहा जाता है। यहाँ पर कुदुरमाल है जहाँ पर कबीरपंथियों का पवित्र स्थल है और यह मुक्तामणि साहब द्वारा इसकी स्थापना किया गया था। आप इतने फैक्टों का आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों chhattisgarh daily current affairs session का हमारा छठवां क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा एशिया का पहले साइफन बांध कौन है? यहाँ पर दोस्तों जो एशिया का साइफन बांध, पहला साइफन बांध कौन है जिसमें विदेशी क्रूज चलाने चलाने की तैयारी की जा रही है। दोस्तों जो विदेशी क्रूज है इसको चलाने की तैयारी की जा रही है। तो इसका जो सही आंसर दोस्तों ऑप्शन फर्स्ट है जो मड़ुमसिली जलाशय है, यहाँ पर विदेशी क्रूज चलाने की तैयारी की जा। क्वेश्चन का स्पष्टीकरण देखते हैं। एशिया का पहले साइफन स्पिलवेज बांध माडमसिल्ली, जिसे मडुमसिल्ली भी कहा जाता है, को छत्तीसगढ़ पर्यटन विभाग जल संरक्षण की दृष्टि से संवारने का कार्य योजना तैयार कर रहा है। इसके लिए वन विभाग के अधिकारियों ने कुछ दिनों से पहले निरीक्षण कराया और बताया जाता है कि माडमसिल्ली बांध पर्यटन और जल संरक्षण के लिए उपयुक्त है। यहाँ विदेशी क्रूज चलाने की भी तैयारी है और पर्यटकों को लुभाने के लिए कई सुविधाएं भी यहाँ उपलब्ध कराई जाएगी। इसके अलावा यहाँ प्रदेश में नौ अन्य बांधों में दोस्तों वाटर जो स्पोर्ट है, वाटर स्पोर्ट का कार्य भी चलाया जा रहा है।
अब दोस्तों यह जो क्वेश्चन महत्वपूर्ण बांध से संबंधित है, तो छत्तीसगढ़ में जितने भी महत्वपूर्ण बांध है उनके बारे में जानते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों जो जलप्रपात एवं बांध के बारे में जानते हैं, छत्तीसगढ़ में कौन कौन सी बांध है। दोस्तों पहले हम ये जान लेते हैं, यहाँ पर बारी बारी से देखते हैं दोस्तों कि क्या क्या यहाँ पर है इम्पोर्टेंट हमारे लिए है। जैसे दोस्तों यहाँ पर जो बलरामपुर जिला है, बलरामपुर जिला में कोठली और पवई जलप्रपात है। कोठली और पवई जलप्रपात कहाँ पर है? तो कोठली और पवई जलप्रपात बलरामपुर जिले में है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो सूरजपुर है, सूरजपुर में दोस्तों महानदी है और यहाँ पर है सरभंजा जलप्रपात कहाँ पर है? तो वो सूरजपुर जिले में है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो बैकुंठपुर कोरिया जिला है दोस्तों, बैकुंठपुर कोरिया जिला में अकुरी नाला और गावार घाट आदि जलप्रपात है। दोस्तों यहाँ पर जो झुमका नदी, जो झुमका नदी जिसे हसदो नदी का एक सहायक नदी है, यहाँ पर अमृत धारा जलप्रपात है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो रामधारा जलप्रपात भी कोरिया जिले में बनास नदी पर है। आप इतने फैक्ट को आप याद रखिए। साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं। जैसे यहाँ पर सरगुजा जिले में दोस्तों यहाँ पर रक्षगंडा जलप्रपात, ये दोस्तों रक्षगंडा जलप्रपात है। साथ ही यहाँ पर और इम्पोर्टेंट फैक्ट देखते हैं। जैसे यहाँ पर जैसे जशपुर में रानी दाह जलप्रपात, दमेरा जलप्रपात और राजपुरी जलप्रपात है। आप इतने फैक्टों को आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों जो कोरबा है, यहाँ से जो कोरबा है यहाँ पर केंदई जलप्रपात है, जिसे हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो हसदो बांगो बांध है, इसकी जो दोस्तों वर्तमान में नाम है इसे मिनी माता हसदो बांगो बांध कहा जाता है। छत्तीसगढ़ की पहली महिला सांसद के नाम पर हसदो बांगो बांध का नामकरण कर मिनी माता बांगो बांध कहा जाता है। दोस्तों इसकी जो निर्माण है वो उन्नीस सौ सड़सठ में हसदो बांगो बांध की किया गया था और यह दोस्तों प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध है। जो बांगो बांध है यह प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध है। जो इसकी जो ऊंचाई है दोस्तों ये सतासी मीटर इसकी जो ऊंचाई है हसदो बांध की। आप इस फैक्टर को भी आप याद रखिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जैसे रायगढ़ है, यहाँ पर दोस्तों जो रायगढ़ है, रायगढ़ में रामझरना जलप्रपात है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो केलो नदी परियोजना है, केलो नदी परियोजना का शुरुआत दोस्तों दो हज़ार तेरह में किया गया था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो अब यह इतना फैक्ट देखिए, जैसे यहाँ पर जो बिलासपुर है, अब दोस्तों बिलासपुर का विभाजन करके एक नया जिला गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला की स्थापना किया गया है, जो हमारे प्रदेश का अट्ठाईसवां नंबर और सबसे नवीनतम जिला है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो खूंटा घाट परियोजना भी बिलासपुर जिले में है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो खुड़िया रानी, यहाँ पर दोस्तों जो खुड़िया रानी या खुड़िया बांध कहा जाता है, इसकी जो निर्माण दोस्तों उन्नीस सौ और 1930 के मध्य जो खुड़िया बांध का निर्माण किया गया था। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो कवर्धा जिला है, यहाँ पर जैसे क्षीर पानी परियोजना, सुतिया घाट, सरोदा और बोहार खार और कर्रा आदि परियोजना दोस्तों यहीं पर है। ये नदी सिंचाई परियोजना है दोस्तों आदि जो कवर्धा जिले में स्थित है। साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर दोस्तों देखिए, जैसे यह है जांजगीर चांपा जिला। जांजगीर चांपा में दोस्तों ये रोगदा जलप्रपात है। रोगदा जलप्रपात कहाँ है? तो ये जांजगीर चांपा जिले में है। साथ ही दोस्तों ये रायगढ़ है दोस्तों, रायगढ़ में है, इसके हम तो जान लिए रामझरना है। साथ ही यहाँ पर जो राजनांदगांव है दोस्तों, राजनांदगांव में जैसे प्रमुख नदी सिंचाई परियोजना है, जैसे दोस्तों यहाँ पर सिंचाई परियोजना जैसे मोंगरा बैराज परियोजना, मरिया मोती परियोजना, रूसे परियोजना, साथ ही यहाँ पर पिपरिया परियोजना और सूखा और धमरिया परियोजना आदि राजनांदगांव जिले में है। आप इस सभी फैक्ट को आप याद कर लीजिए और इसे दोस्तों एक बार में नहीं याद हो रहा है तो इसको आप रिवीजन कर लीजिए। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो महासमुंद जिला है, यहाँ पर जो कोडार बांध है दोस्तों, जो कोडार बांध है इसकी जो वर्तमान में नाम शहीद वीर नारायण सिंह बांध के नाम से जाना जाता है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो इसकी जो कोडार बांध या जलाशय की निर्माण दोस्तों 1976 में किया गया था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो सात देवधारा जलप्रपात भी यहीं पर दोस्तों जो बमदई मंदिर पर स्थित है। जो सात देवधारा जलप्रपात दोस्तों जो महासमुंद जिले में स्थित है, यह दोस्तों कौन सी नदी पर है? यह तो ब्रह्म, ब्रह्मदई नदी पर, ब्रह्मदई नदी पर जो सात देवधारा जलप्रपात है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो केसवा आदि है, यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्टर के बारे में जान लेते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों जो धमतरी है, धमतरी में यहाँ पर दोस्तों जो रुद्री बांध, जो रुद्री नदी परियोजना दोस्तों जो ये भी है, जो इसकी जो प्रारंभ 1915 में किया गया था। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो माडम सिली जलाशय है, जो माडम सिली जलाशय है इसका जो निर्माण दोस्तों 1923 में किया गया था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो गांगरेल बांध है, गांगरेल बांध को दोस्तों उन्नीस सौ उन्यासी में किया गया था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो बालोद जिला में तांदुला जलाशय है दोस्तों, इसकी जो निर्माण दोस्तों ये 1910 से 1920 के मध्य हुआ था। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो कांकेर जिला है, यहाँ पर जैसे कांकेर जिला में कौन से इम्पोर्टेंट फैक्ट है तो इनके बारे में जानते हैं। जैसे मलाज कुंडम जलप्रपात, मलाज कुंडम जलप्रपात कांकेर जिले में स्थित है दोस्तों। जो मलाज कुंडम जलप्रपात है ये दूध नदी पर है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट और जैसे यहाँ पर नदी सिंचाई परियोजना जैसे परलकोट और माघना, साथ ही यहाँ पर दुधवा नदी सिंचाई परियोजना आदि है। यहाँ पर दोस्तों जो दुधवा जलाशय है इसकी जो निर्माण उन्नीस सौ बासठ में किया गया था। आप इतने फैक्टों का आप याद रखिए। साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में जान लेते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर छत्तीसगढ़ का जो दक्षिण बस बस्तर और यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो दंडकारण्य क्षेत्र है यहाँ के बारे में जानते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पर जो नारायणपुर में यहाँ पर खुलसेल जलप्रपात है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो बीजापुर है दोस्तों यहाँ पर इंद्रावती नदी पर सात देवधारा और बोकतुंग जलप्रपात बीजापुर जिले में स्थित है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर प्रमुख जैसे इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, पामेड़ वन्यजीव अभ्यारण्य और भैरमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य बीजापुर जिले में स्थित है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो दंतेवाड़ा जिले है यहाँ पर बोधघाट नदी सिंचाई परियोजना और रानीदाह जलप्रपात दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर प्रमुख जलप्रपात जैसे यह चित्रकूट जलप्रपात, इसे चित्रकूट जलप्रपात दोस्तों यह बस्तर जिले में है और इंद्रावती नदी पर है। यह दोस्तों भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात और सर्वाधिक जल राशि वाला जलप्रपात है। इसे भारत का नियाग्रा भी कहा जाता है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो कांगेर धारा जलप्रपात दोस्तों यह भी बस्तर में है और ये कांगेर नदी पर है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो तीरथगढ़ जलप्रपात है, ये तीरथगढ़ जलप्रपात मुनगा बहार नदी पर है। यह दोस्तों छत्तीसगढ़ का दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इसकी जो ऊंचाई है दोस्तों वो 350 फीट है। हाल ही में दोस्तों यह दोस्तों पहले छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात हुआ करता था, लेकिन 2020 में छत्तीसगढ़ के जशपुर जिले में एक नई जलप्रपात की खोज हुई दोस्तों, जिसका नाम है मकर मकरभंजा जलप्रपात। मकरभंजा जलप्रपात की खोज हुआ। और यह दोस्तों जो मकरभंजा जलप्रपात है यह प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। इसकी जो ऊंचाई है दोस्तों ये 450 फीट है। और यह दोस्तों कौन सी नदी पर है मकरभंजा जलप्रपात दोस्तों? यह जो महान नदी पर है दोस्तों। जो महान नदी है इसमें जो इसमें दोस्तों यह जो जलप्रपात है मकरभंजा जलप्रपात, और यह छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में जान लेते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों जो सुकमा जिला है, सुकमा जिला में दोस्तों यहाँ पर गुप्तेश्वर जलप्रपात जो सबरी नदी पर है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं। जैसे यहाँ पर केलो केलो सिंचाई परियोजना दोस्तों, जो केलो सिंचाई परियोजना का नाम बदल कर इसे दिलीप सिंह जूदेव परियोजना के नाम पर रखा गया है और ये दोस्तों केलो नदी पर रायगढ़ जिले में स्थित है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों जो कोडार सिंचाई परियोजना है दोस्तों, इसका नामकरण शहीद वीर नारायण सिंह परियोजना के नाम पर रखा गया। साथ ही दोस्तों इसका जो जो स्थान है दोस्तों यह जो कोडार नदी पर है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो खुड़िया परियोजना है, खुड़िया परियोजना का जो नाम है दोस्तों इसे राजीव गांधी परियोजना के नाम से भी जाना जाता है। और यह दोस्तों जो कौन सी नदी पर है तो जो खुड़िया खुड़िया परियोजना है दोस्तों ये इसे राजीव गांधी परियोजना के नाम से जाना जाता है और ये मनियारी नदी पर है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो खूंटा घाट बांध है दोस्तों, इसे संजय गांधी परियोजना के नाम से जाना जाता है और ये खारंग जलाशय के नाम से भी जाना जाता है। और ये दोस्तों कौन सी नदी पर है? ये खारंग नदी पर है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो हसदेव बांगो बांध है दोस्तों, इसका जो नाम बदल कर मिनी माता बांध रखा गया है। यह प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध है। इसकी जो ऊंचाई है दोस्तों ये सतासी मीटर है और यह दोस्तों हसदेव नदी पर है। साथ ही यहाँ पर दोस्तों अगला जो जलप्रपात जैसे यहाँ पर अगला बांध है जैसे गंगरेल बांध। गंगरेल बांध को दोस्तों पंडित रविशंकर जलाशय के नाम से भी जाना जाता है। यह प्रदेश का सबसे बड़ा बांध और बांध है दोस्तों। यहाँ यह सबसे ऊंचा है और ये सबसे बड़ा है दोस्तों। और ये कौन सी नदी पर है? तो ये महानदी महानदी पर है। आप इतने फैक्टों को आप याद रखिए। यह वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।